Hello guys, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। इस कोविड जो टाइम चल रहा है इसमें सब आप अपना ध्यान रखें और घर में रहें जितना हो सके, ठीक है। तो गाइस आज की वीडियो में देखिए क्या करने वाले हैं हम, unit conversion. Unit conversion क्या होता है maths में आपको मैक्सिमम सारी क्लासेस में ये दिख जाएगा, थर्ड फोर्थ से स्टार्ट होकर ये हर क्लास तक चलता है ये टॉपिक। और इसको मैं बहुत ही अच्छे तरीके से और एक ट्रिक के साथ करवाऊंगी जो बहुत फ़नी भी होगी और आपको वो हमेशा याद भी रहेगी। ओके, तो सबसे पहले unit conversion करने के लिए आपको units पता होनी चाहिए। जैसे kg होता है, ग्राम होता है, मीटर होता है, सेंटीमीटर होता है। वैसे ही मैं लिख देती हूँ थोड़ी सी, जैसे वन के जी, वन के जी में कितने ग्राम होते हैं? वन थाउजेंड ग्राम। ओके, ऐसे ही वन kilometre, वन kilometre में कितने मीटर होते हैं? वन थाउजेंड मीटर। ऐसे ही वन लीटर, वन लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं? वन थाउजेंड मिलीलीटर। तो आपको ऐसे ऐसे conversion जो है वो आने चाहिए, तब ही आप unit conversion को कर सकते हैं, जिस ट्रिक से मैं करवाऊंगी आपको। और सबसे मेन आपको ये पता होना चाहिए कि बड़ा कौन होता है और छोटा कौन होता है, मतलब kg बड़ा है या फिर ग्राम बड़ा है, और इसी तरह kilometre बड़ा है या मीटर बड़ा है। सबसे अच्छा तो ये होता है कि के वाले जो यूनिट होती हैं वो हमेशा बड़ी होती हैं। Okay, KG, gram, kilometre, metre, litre, millilitre, ऐसी बहुत सारे रहते हैं। जैसे वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, सो इट्स हंड्रेड सेंटीमीटर। बहुत सारे conversion होती हैं ऐसे। मेन मेन जो होती हैं वो थोड़ी सी यही हैं। जैसे आपको पता होना चाहिए कि वन डे में कितने आवर्स होते हैं, twenty four hours. Okay, one year में कितने मंथ्स होते हैं, ट्वेल्व मंथ्स। तो अगर आपको ये चीज़ें पता हैं और आपको पता है कौन सा ग्रेटर है और कौन सा छोटा कौन सा बड़ा, ये सारी चीज़ें अगर आपको पता है तो आप conversion ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले चलिए चलते हैं हम अपनी ट्रिक की ओर। तो हमारी ट्रिक क्या बोलती है मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर है एक छोटा बच्चा, ठीक है, और यहाँ पर है एक बड़ा बच्चा, ठीक है। तो आपको कैसे ध्यान रखना है, जितने भी मेरे स्टूडेंट्स हैं मैं उनको सबको इसी ट्रिक से करवाती हूँ, तो आप एक बार ध्यान रखेंगे तो आप कभी भी नहीं भूलेंगे, ट्रस्ट मी। देखिए एक छोटा बच्चा है, एक बड़ा बच्चा है, ठीक। तो अब छोटा बच्चा जब बड़े के पास जाएगा ना, छोटा बच्चा जब बड़े के पास जाएगा तो बड़ा उसको क्या करेगा, उसको डिवाइड कर देगा। ओके, डिवाइड मीन्स उसका डिवीज़न हो जाएगा। और आपको ये याद कैसे रखना है, जैसे छोटा अगर बड़े के पास जा रहा है तो बड़ा उसकी पिटाई कर सकता है, है ना, उसको मार मार के वो डिवाइड कर देगा। तो अगर छोटा बच्चा बड़े के पास जाएगा तो बड़ा उसे मार मार के डिवाइड कर देगा, आप ऐसे याद रखिए। देन उसके बाद में अगर बड़ा बच्चा छोटे के पास जा रहा है तो छोटा उसे डिवाइड तो कर नहीं सकता। जैसे आप अपनी मम्मी के पास जाओगे तो मम्मी आपको डिवाइड कर सकती है पीट पीट के, बट आप तो मम्मी को नहीं कर सकते ना। तो इसीलिए छोटा बड़े के पास जाएगा तो बड़ा उसे डिवाइड करेगा, और बड़ा अगर छोटे के पास आएगा तो छोटा उसे मल्टीप्लाई करेगा।
ओके, मल्टीप्लाई को आप ले लीजिए, याद कर लीजिए सॉरी से कि वो उसको सॉरी बोलेगा बड़े को, ठीक है। छोटा बच्चा जब बड़े के पास जाएगा तो बड़ा उसको डिवाइड कर देगा मार मार के, और बड़ा जब छोटे के पास जाएगा तो छोटा उसको मल्टीप्लाई करेगा क्योंकि वो उसको मार नहीं सकता। ओके, सो आई होप ये छोटी सी ट्रिक है और ये सारे unit conversion में आपको काम आएगी। सारे के सारे जगह पर आप अगर ये ट्रिक से करते हैं, बस आपको क्या पता होना चाहिए, बड़ा और छोटा पता होना चाहिए कि बड़ा और छोटा क्या है। जैसे कि देखिए, जैसे मैं लिख देती हूँ कि एक मैंने लिखा डेज और एक मैंने लिखा आवर्स, तो इसमें से बड़ा कौन सा है और छोटा कौन सा है? बड़ा ये है डेज और ये क्या है आवर्स, आवर्स छोटा है, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं लिख देती हूँ ईयर और मंथ, अब मंथ बड़ा है या ईयर बड़ा है? ऑब्वियसली ईयर बड़ा है, है ना, मंथ छोटा है। ऐसे अगर मैं लिख दूँ केजी और ग्राम, इसमें कौन सा बड़ा है? इसमें आप बोलोगे कि केजी बड़ा है, ठीक है, और ग्राम जो है वो छोटा है। ओके, ऐसे ही अगर मैं इसके साथ में और लिख दूँ थोड़े से, जैसे मैंने लिखा वीक एंड डे, तो वीक बड़ा है या डेज बड़े हैं? आप खुद सोचिए क्या बड़ा है। तो यहाँ पर वीक बड़ा है क्योंकि वीक में कितने डेज होते हैं? सेवन डेज होते हैं। और डेज में क्या है? डे यहाँ पर सिंपल एक दिन, ठीक है। ऐसी अगर और आगे कर लेते हैं, जैसे मैंने लिखा मंथ और डे, अब मैंने मंथ और डे में करा तो ऑब्वियसली कौन सा बड़ा हुआ? मंथ बड़ा हुआ, ठीक है। डे क्या है? डे छोटा है। ओके गाइज, एक और ले लेते हैं, जैसे मैंने लिखा मीटर एंड सेंटीमीटर। अब मीटर और सेंटीमीटर में से कौन बड़ा है? इसमें मीटर बड़ा है। One metre is equals to hundred centimetre. Got it? तो आई होप आपको समझ आया होगा। तो एक बार फिर से हम देख लेते हैं और ट्रिक बता देती हूँ और ये फिर उसके बाद हम क्वेश्चंस पे चलते हैं। और आपको ये ट्रिक समझ आ गई तो ट्रस्ट मी आप क्वेश्चंस जो हैं वो चुटकियों में कर लेंगे फटाफट से, ठीक है। तो जैसे कि फर्स्टली हमने क्या ट्रिक करी कि सबसे पहले आपको क्या नॉलेज होनी चाहिए कि बड़ा कौन सा है और छोटा कौन सा है, ठीक है ना। kilometre में कितने मीटर होते हैं, लीटर में कितने लीटर होते हैं, वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। अगर आपको इस चीज़ में प्रॉब्लम है या फिर ये चीज़ें नहीं आती तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इन मेजरमेंट्स के ऊपर भी एक वीडियो बना दूँगी। ओके, जितनी units होती हैं। तो देखिए छोटा बच्चा है, एक क्या है, बड़ा बच्चा है। छोटा अगर बड़े के पास जाएगा तो बड़ा उसे मार मार के क्या कर देगा, डिवाइड कर देगा, ठीक है। तो अगर छोटी वैल्यू से हमें बड़ी वैल्यू फाइंड आउट करनी है so we will do divide. Okay, और ऐसी अगर बड़ी वैल्यू से हमें छोटी वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो हम क्या करेंगे, इट्स मल्टीप्लाई। ओके, मल्टीप्लाई को सॉरी से डिनोट कीजिएगा। तो अगर मान लीजिए आप मम्मी के पास जाते हो, अपनी मम्मी बड़ी है ना आपसे, आप मम्मी के पास जाते हो तो मम्मी आपको मार सकती है, डिवाइड कर सकती है पीट पीट के, ओके। बट मम्मी अगर आपके पास आ रही हैं तो आप उन्हें सॉरी बोल सकते हो, आप उन्हें पीट नहीं सकते हो, ठीक है। तो थोड़ी फ़नी ट्रिक है और हर किसी स्टूडेंट को ये याद रहती है, बहुत ईजी है जिससे आप याद कर सकते हैं। आपको कोई भी मेजरमेंट याद रखने की ज़रूरत नहीं है कि छोटा बड़ा क्या कैसे होगा, डिवाइड कब होगा, बस आप ये चीज़ ध्यान रखिए और आप मेजरमेंट्स याद रखिए कि बड़ा कौन सा होता है, छोटा कौन सा होता है, डेज आवर में कौन सा बड़ा है, ईयर मंथ में कौन बड़ा है, के जी ग्राम में कौन बड़ा है, वीक डे में कौन बड़ा है, तो ये सारी चीज़ें अगर आपको आएंगी तो आप ईजिली जो है वो conversion कर सकते हैं। ओके, तो अब चलिए चलते हैं हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं जिससे आपको सब क्लियर हो जाए। फर्स्ट में देखिए क्या बोला हुआ है, टू के जी को किसमें चेंज करना है हमें, इनटू gram. ओके, तो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए कि बड़ा कौन सा है दोनों में से। तो बड़ा कौन सा है यहाँ पर, के जी क्या है, बड़ा है, किससे, ग्राम से। तो सबसे पहले आप यहाँ पर इसका मेजरमेंट लिखिए, that is one K G equals to one thousand gram. तो आपको यहाँ पे क्या करना है, देखिए कैसे पता लगेगा आपको, जो आप ये मेजरमेंट लिखेंगे ना आपको उसी से मल्टीप्लाई और डिवीजन करनी है। इसीलिए मैंने बोला कि फर्स्ट स्टेप में आपको क्या लिखना है, आपको यहाँ पर इनका, अ, मेजरमेंट लिखना है कि वन के जी में कितने ग्राम होते हैं, फाइव रुपीज़ में कितने पैसे होते हैं, सबसे पहले आपको ये लिखना है। ओके, अब सबसे देखिए क्या करना है, के जी किसके पास जा रहा है, के जी जा रहा है ग्राम के पास, तो बड़ा कौन है, ऑब्वियसली के जी बड़ा है, तो बड़ा किसके पास जा रहा है, छोटे के पास। तो छोटा उसको क्या कर सकता है, वो डिवाइड कर सकता है उसको, नहीं कर सकता, वो उसको सॉरी बोलेगा, वो उसको मल्टीप्लाई करेगा। सो हम क्या करेंगे, टू के जी इंटू कितने होते हैं वन के जी में gram, one thousand. Okay, so answer will be two thousand gram. Okay, बहुत इजी है और बहुत ही शॉर्ट और सिंपल ट्रिक है ये, आप बस ध्यान रखिए एक बार, आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। Then उसके बाद फाइव रुपीज़ को इंटू पैसे में, अब वन रुपीज़ में कितने पैसे होते हैं पता है आपको, so one rupees equals to hundred पैसे, ठीक है, one rupees equals to hundred पैसे। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, रुपीज़ जा रहा है, कहाँ पर जा रहा है रुपीज़, पैसे के पास। अब फिर से बड़ा कौन सा बड़ा हुआ, रुपीज़ या पैसे, ऑब्वियसली कौन बड़ा है, रुपीज़ बड़ा है, किससे, पैसे से, ठीक है। तो बड़ा फिर से किसके पास जा रहा है, पैसे के पास, मतलब रुपीज़ पैसे के पास जा रहा है, तो बड़ा छोटे पे जा रहा है, तो छोटा फिर से उसको क्या कर देगा, multiply. So five into hundred equals to five hundred पैसे, ठीक है। Then उसके बाद में एक और फाइव थाउजेंड ग्राम को केजी में करना है, ठीक है। तो फाइव थाउजेंड ग्राम, अब यहाँ पर देखिए ग्राम कहाँ जा रहा है, केजी पे। अब क्या हो रहा है, हम्म, अब थोड़ा सा डिफरेंट है क्या, कि छोटा अब जा रहा है किसके पास, बड़े के पास, तो बड़ा उसको क्या करेगा, बड़ा उसको मल्टीप्लाई या सॉरी नहीं बोलेगा, वो उसको मार मार के डिवाइड करेगा। आप ऐसा मान लीजिए जैसे इसने कोई मिस्टेक करी हुई है छोटे ने, तो छोटा बड़े के पास जा रहा है, तो बड़ा उसे पीटेगा, ठीक है। तो ये अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम मेजरमेंट लिखेंगे वन के जी equals to one thousand gram. अब यहाँ पर वन के जी equals to one thousand gram जो है, आपने ये नहीं लिखना है कि यहाँ ग्राम है तो यहाँ पे ग्राम से ही शुरू कर देंगे, नहीं, आपको बड़ा वाला जो ग्रेटर यूनिट है ना, आपको उसका मेजरमेंट लिखना है। मीन्स के जी, वन के जी में कितने ग्राम होते हैं आपको वो लिखना है, ठीक है। तो five thousand gram into K G. अब देखिए क्या करना है, क्योंकि छोटा बड़े के पास जा रहा है तो बड़ा क्या करेगा, डिवाइड कर देगा। तो फाइव थाउजेंड, अब आप डिवाइड में ना या तो यूँ कर सकते हो थाउज़ेंड, ठीक है। फाइव थाउजेंड को थाउजेंड से करेंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव के जी। यहाँ आप इसके अलावा एक तरीका और कर सकते हो, आप क्या कर सकते हो यहाँ बता देती हूँ मैं, आप फाइव थाउजेंड को अपॉन थाउजेंड कर सकते हो, ये भी डिवाइड ही होता है, राइट। तो थ्री जीरो से three zero cut, so answer will be five K G. दोनों जगह सेम ही है, ये भी और ये भी दोनों सेम है, आप किसी भी तरीके से कर सकते हो। ओके, आंसर जो है वो सेम ही आएगा। Next is six days into hours. अब सिक्स डेज को आवर्स में करना है, कौन सा बड़ा है, डेज या आवर्स? ऑब्वियसली डेज बड़ा है, ठीक है। तो अब क्या लिखेंगे, पहले मेजरमेंट लिखेंगे इसका, one day equals to how many hours, it's twenty four hours. One day में कितने आवर्स होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, ठीक है। तो आप सिक्स डेज का आवर्स में निकालना है, सो क्या करेंगे हम, बड़ा किस पे जा रहा है, फिर से छोटे पे जा रहा है, तो छोटा क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा। सो फाइव क्या हो जाएगा, सिक्स इंटू ट्वेंटी फोर, तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई कैसे करेंगे। अब देखिए आप लोगों को मल्टीप्लाई करने के लिए ना बार बार यहाँ पर लिखने की जरूरत नहीं है, आप सीधा एज इट इज़ यहीं पर किया कीजिए। छोटी मल्टीप्लाई होती है, जैसे फोर सिक्स अगर फोर सिक्स करेंगे तो ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का फोर, टू कैरी कहाँ जाएगा, यहाँ पे, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व और टू फोर्टीन, तो क्या आ गया वन फोर्टी फोर आवर्स। मतलब कि सिक्स डेज में कितने आवर्स होते हैं, one forty four hours. Okay, so I hope आपको समझ आया होगा। तो बहुत ही easy trick है और आप हमेशा इसको माइंड में रख सकते हैं। conversion के क्वेश्चंस इससे बहुत ईजी हो जाते हैं अगर आप ये छोटे से बड़े वाला, और सबसे मेन आपको ये पता हो कि बड़ा कौन है छोटा कौन है। ओके, तो गाइज आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और जो भी आपके फ्रेंड सर्कल में इस चीज़ से परेशान हैं, ये चीज़ नहीं समझ आती उन्हें, तो प्लीज़ उनको भी ये वीडियो शेयर कीजिएगा। ओके, और चैनल पर अगर न्यू है तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ओके गाइस, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। बाकी आपका कोई भी कमेंट हो, आपका कोई डाउट हो, या आप चाहते हो कोई सजेशन जिस पे मैं वीडियो बनाऊं, तो प्लीज़ गाइस कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। ओके, मैं ट्राई करूँगी कि उस पर वीडियो बनाऊँ मैं आपके लिए। तो bye bye for this time, thank you so much for watching, bye.